स्वागत है आपका अपना प्यारा सा YouTube चैनल TANWEER SIR पर। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, सलाम, आदाब। मेरे प्रिय साथियों, आज से इस चैनल पर यानी यह चैनल TANWEER SIR पर bihar board के वर्ग दसवीं से साइंस शुरू हो रहा है। और साइंस में आपको पता है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी यानी भौतिकी, रसायन शास्त्र और जीव विज्ञान है, जिसमें भौतिकी से यानी फिजिक्स से उसका पहला चैप्टर यानी पहला चैप्टर शुरू हो रहा है आज से, जिसमें छः चैप्टर हम लोगों को पढ़ना है। छः चैप्टर में पहला चैप्टर है जिसका नाम है प्रकाश का परावर्तन। हम लोग इस चैप्टर को यानी दसवां से आज शुरू कर रहे हैं इस इस चैनल पर, और जल्दी से आप लोग इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए और बता दीजिए कि इस चैनल पर दसवां का क्लास शुरू हो चुका है। इसलिए जितना दोस्त हो आपके व्हाट्सएप में उसको शेयर कीजिए और सब्सक्राइब, आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। प्रकाश का परावर्तन पहला नंबर चैप्टर है और इसमें दो चीज़ है, ध्यान देंगे ज़रा सा, प्रकाश और परावर्तन। प्रकाश का परावर्तन यानी प्रकाश के बारे में सबसे पहले हम लोगों को जानना होगा कि प्रकाश क्या है। तो देखते हैं भाई प्रकाश क्या है, इसका डिफिनेशन यानी कि टॉपिक कह सकते हैं कि प्रकाश क्या है। तो उत्तर या आंसर जिसको आप कहते हैं, या क्वेश्चन हो सकता है प्रकाश क्या है, प्रकाश किसे कहते हैं। तो यहाँ पर हम आंसर कैसे उसका दे सकते हैं या समझने के लिए क्या हो सकता है, देखेंगे ज़रा सा कि प्रकाश वह स्रोत है जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देख पाते हैं, यानी जिसकी मदद से हम किसी भी वस्तु को, कोई भी वस्तु होता है जिसे आप देख पाते हैं, वह उसकी सहायता से, जिसकी सहायता से आप देख पाते हैं वह क्या होता है भाई, प्रकाश होता है। यानी यह हमें किसी वस्तु को देखने की अनुभूति प्रदान करती है। यानी ऐसा होता है कि प्रकाश एक प्रकार का ऊर्जा है, आप कह सकते हैं, जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देख पाते हैं। इसका कुछ पॉइंट भी होता है जिस पर आप चर्चा कर लेंगे। जैसे प्रकाश एक प्रकार का विद्युत चुंबकीय तरंग है जो निर्वात में भी गमन करती है। निर्वात का मतलब होता है वैक्यूम, यानी जहाँ पे कुछ भी नहीं हो, बिल्कुल शून्य हो, उसको वैक्यूम बोलते हैं, निर्वात बोलते हैं। गमन करना का मतलब होता है प्रवेश करना। अगला पॉइंट इसमें आता है कि प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है। अब प्रकाश का डिफिनेशन क्या दे सकते हैं कि प्रकाश वह स्रोत है जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देख पाते हैं। यह हमें किसी वस्तु को देखने की अनुभूति प्रदान करती है।
इसमें और भी पॉइंट है, जैसे प्रकाश की चाल निर्वात में, यानी वैक्यूम जिसको बोलते हैं, तो प्रकाश की चाल निर्वात में या वस्तु में भी कह सकते हैं कि निर्वात या वस्तु में अधिकतम होता है। अधिकतम क्यों होता है भाई निर्वात में? क्योंकि निर्वात का मतलब हमने बताया कि जहाँ कुछ भी नहीं हो, बिल्कुल ज़ीरो, बिल्कुल शून्य, वैक्यूम, कुछ भी नहीं हो, यहाँ तक कि हवा भी नहीं हो। इसलिए यहाँ पर क्या होता है कि प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है। इसकी चाल तीन गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड या तीन गुना दस के पावर पाँच किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है। ध्यान देंगे यहाँ पर, ये आठ जब होगा पावर में तो यह मीटर प्रति सेकंड में होगा, लेकिन पावर में पाँच आएगा तो यह किलोमीटर प्रति सेकंड में हो जाएगा। दस के पावर आठ का मतलब ये हुआ कि दस कितना बार गुना होगा भाई, आठ बार गुना हो जाएगा, यानी एक पर आठ जीरो हो जाएगा। ये दस के पावर पाँच का मतलब हुआ कि दस पाँच बार गुना है, अब उसको शॉर्ट फॉर्म में कर दिया गया, यानी एक पर पाँच ठो जीरो है, उसको शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए ऐसा लिखा जाता है दस के पावर पाँच। तो मीटर प्रति सेकंड में अगर पूछा जाए तो तीन गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, और किलोमीटर प्रति सेकंड में पूछा जाए तो तीन गुना दस के पावर पाँच किलोमीटर प्रति सेकंड। यानी कहने का मतलब ये है यहाँ पर कि मीटर प्रति सेकंड यानी एक सेकंड में तीन गुना दस के पावर आठ मीटर। यहाँ पे मतलब ये हुआ कि तीन गुना दस के पावर आठ को आप जब सोल्व करोगे और जितना वैल्यू आएगा तो उतना मीटर जो है एक सेकेंड में प्रकाश निर्वात में जो है दूरी तय करती है। वैसे ही यहाँ है किलोमीटर प्रति सेकंड में तो यह पावर पाँच में हो जाएगा, तो तीन गुना दस के पावर पाँच किलोमीटर प्रति सेकंड। अगला पॉइंट है कि प्रकाश का वेग भिन्न भिन्न माध्यमों में भिन्न भिन्न होता है। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर निर्वात में बताया गया कि निर्वात में सबसे अधिक होता है प्रकाश की चाल, लेकिन वही अगर अलग जो है इसका माध्यम चेंज होगा, भिन्न भिन्न माध्यम माने अलग अलग माध्यम में, जैसे पानी में या वायु में या लोहा में, तो इस तरह से इसका माध्यम क्या हो जाएगा, चेंज होगा, तो प्रकाश का वेग भी वहां पर क्या होगा, अलग अलग हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। हमेशा याद रखिएगा कि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में ही गमन करता है। ऐसा नहीं है कि आप किसी और रूम में से एक टॉर्च को आप जलाइए और ये सोचिए कि जो है इसको जो है हम घुमा देते हैं दूसरे रूम में, यहाँ से जलाएंगे और घूम करके प्रकाश चला जाएगा दूसरे रूम में, दरवाज़ा खोल देंगे तो उसमें घूमते हुए चला जाएगा। तो ऐसा नहीं है, क्योंकि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में ही गमन करती है। जैसे मान लीजिए ये हम सीधी रेखा ये दिए तो हमेशा सीधी रेखा में ही गमन करेगा इसे ये। अगर सीधी रेखा में गमन नहीं करता, मतलब प्रवेश नहीं करता, तो क्या होता कि यहाँ पर, यहाँ से जैसा हमने अभी बताया कि एक रूम में से, एक रूम में से हमने यहाँ पे टॉर्च जलाया, ऐसे टॉर्च हम क्या किए भाई ये टॉर्च है और जला दिया, और दूसरे रूम में ये ऐसे घूम के चला गया।
तब ऐसा होता तो नहीं कहा जाता कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है, लेकिन प्रकाश ऐसा टेढ़ा वेढ़ा रास्तों से होकर के नहीं गुजरता है, इसलिए कहा जाता है कि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में ही प्रवेश करता है, गमन करता है। इसमें अगला पॉइंट यानी कि हमारा अगला टॉपिक आता है कि प्रकाशिकी किसे कहते हैं। प्रकाशिकी किसे कहते हैं? तो भाई प्रकाशिकी का डिफिनेशन क्या होता है कि भौतिक विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम प्रकाश तथा इसके गुणों का अध्ययन करते हैं, प्रकाशिकी उसको ही कहा जाता है। यानी भौतिकी विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम प्रकाश तथा उसके गुणों का अध्ययन करते हैं, प्रकाशिकी कहलाता है, उसे प्रकाशिकी कहते हैं। ध्यान देंगे, ये चैप्टर का नाम है प्रकाश का परावर्तन, और प्रकाश के बारे में, प्रकाश का डिफिनेशन, प्रकाश किसे कहते हैं, सबसे पहला ही टॉपिक था, सबसे पहला ही क्वेश्चन था। लेकिन परावर्तन का मतलब होता है कि अगर मान लीजिए ये एक मिरर हो गया, मतलब ऐनक हो गया, दर्पण हो गया, और यहाँ पर एक प्रकाश जो है, किरण जो है यहाँ पर डाला गया ऐसे, तो यह क्या हुआ, रिटर्न हो गया, दूसरे रास्ते से होकर चला गया, लौट गया। तो यही मतलब इसका क्या कहेंगे इसको कि परावर्तन हो गया। तो यही प्रकाश का क्या हो गया, परावर्तन हो गया। अब इसमें अगला टॉपिक हमारा आता है कि दीप्त पिंड तथा अदीप्त पिंड की परिभाषा लिखें। दीप्त पिंड तथा अदीप्त पिंड की परिभाषा लिखें। ध्यान देंगे, आप सभी को इस चैनल के माध्यम से सभी चैप्टर का नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। इसके लिए आप निश्चिंत रहिए और मन लगाकर पढ़िए और हर दिन वीडियो देखिए। आप नोटबुक एक तैयार कीजिए देखने के बाद, लेकिन मैं आपको फ्री में पीडीएफ भी दूंगा, इसका जो है मेरे तरफ से गारंटी है, आप निश्चिंत रहिए। बस इसके लिए आपको क्या करना है कि चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे यानी कि घंटा का एगो सिंबल होता है उस पर प्रेस कीजिए और प्रेस करने के बाद ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि हर दिन जो वीडियो आएगा वो वीडियो आपसे छूटेगा नहीं, मिस नहीं कर पाइएगा, उसको मतलब छूटेगा नहीं। इसलिए बेल आइकन पे प्रेस करके ऑल पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को व्हाट्सएप में सभी को बता दीजिएगा। जिसको मन होगा सब्सक्राइब करेगा, नहीं मन होगा नहीं करेगा, ये नहीं कहेगा कि भाई तुमने मुझे बताया नहीं। इसलिए आप सभी को शेयर जरूर कीजिएगा। आप सभी को जो है मैं पूरा कोशिश करूँगा पूरा चैप्टर का, ये फिजिक्स है अभी, केमिस्ट्री होगा, पहला चैप्टर खत्म होगा तो केमिस्ट्री शुरू होगा, उसके बाद जीव विज्ञान शुरू होगा। यहाँ पर मैथ भी मैं पढ़ाऊँगा आपको, हिस्ट्री यानी कि आर्ट्स का जो उसमें फैकल्टी होता है उससे भी पढ़ाऊँगा मैं, और जो है उर्दू और हिंदी वालों का भी ध्यान रखा जाएगा, उनके लिए भी मैं इस पर वीडियो अपलोड करूँगा। ध्यान देंगे, अगर जो ट्वेल्व में होंगे और आर्ट्स फैकल्टी के जो होंगे बच्चे, तो उनके लिए भी मैं क्लास जल्द ही शुरू करूँगा। अभी थोड़ा सा ये जो है रमज़ान शुरू है, रमज़ान ख़त्म होते ही ये सभी शुरू हो जाएगा। बस आप जो है मेहनत करके ईमानदारी पूर्वक इस चैनल पर, इस चैनल के माध्यम से आप पढ़िए। टेस्ट का भी मैं ऑनलाइन टेस्ट का भी आप लोगों के लिए इंतज़ाम कराऊंगा, बताऊंगा कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे होगा। चलिए, ये क्या है कि दीप्त पिंड तथा अदीप्त पिंड की परिभाषा लिखें। तो इसमें दो चीज़ है, दीप्त पिंड तथा अदीप्त पिंड। यानी दीप्त पिंड किसे कहते हैं भाई? तो दीप्त पिंड का परिभाषा अगर देखते हैं हम, तो वैसा पिंड जिसके पास, पिंड का मतलब आप वस्तु भी ले सकते हैं, तो वैसा पिंड जिसके पास अपना प्रकाश हो, मतलब खुद का प्रकाश हो, स्वयं का प्रकाश हो, तथा जो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करता हो, मतलब जो स्वयं प्रकाश देता हो, रोशनी देता हो, उसे दीप्त पिंड कहते हैं, उसे दीप्त पिंड कहते हैं। इसको प्रदीप्त पिंड भी बोला जाता है। ध्यान देंगे, दीप्त पिंड को प्रदीप्त पिंड भी बोला जाता है। जैसे सूर्य, तब सूर्य के पास क्या है? सूर्य के पास अपना प्रकाश है, वह किसी भी किसी और के प्रकाश से प्रकाशित नहीं होता है, उसका उसके पास अपना प्रकाश होता है, इसलिए सूर्य दीप्त पिंड है। तारा, तो तारा के पास भी अपना ही प्रकाश होता है, वह अपने प्रकाश से ही चमकता है। जुगनू, जिसको आम भाषा में भोजपुरी में लोग उसको भगजुगनी बोलते हैं, आम भाषा में क्या बोलते हैं जुगनू को? भगजुगनी बोलते हैं। जुगनू जिसको बोला जाता है, यानी गर्मी के मौसम में रात में आपको एक कीड़ा जो है चमकता हुआ, जलता हुआ, चमकता हुआ दिखेगा, वह जुगनू होता है। तो वह भी किसी से कर्जा पैंचा लेकर के किसी और के मदद से नहीं जलता है, उसके पास अपना प्रकाश होता है, वह खुद अपना प्रकाश उत्सर्जित करता है, भूख भाग भूख भाग करता है। अब मोमबत्ती है अगर, तो मोमबत्ती को जब आप जलाते हैं, एक बार जब जला दिया जाता है तो उसके पास भी अपना प्रकाश होता है। दिया होता है उसके पास अपना प्रकाश होता है, दीप होता है उसके पास अपना प्रकाश होता है। ये बल्ब जो होता है, विद्युत बल्ब जो होता है, जब तक उसमें विद्युत धारा प्रवाहित होती है, बिजली प्रवाहित होती है, तब तक वह जलता है, तो उसके पास भी अपना प्रकाश होता है। तो ये सभी क्या हो जाएगा कि दीप्त पिंड हो जाएगा। अब इसमें कुछ है मानव निर्मित और।
प्राकृतिक। तो जैसे सूर्य हो गया, ये क्या हो गया, प्राकृतिक संसाधन में आ जाता है। और जो है क्या है, मोमबत्ती हो गया, दीप हो गया, तो यह मानव निर्मित हो गया क्योंकि मनुष्यों के द्वारा बनाया हुआ ये वस्तु हो गया। अब इस पर चर्चा किया जाएगा बाद में, ध्यान देंगे यहाँ पर। इसमें आगे हम बढ़ते हैं, अगर इसी में आगे तो देखते हैं कि अदीप्त पिंड के बारे में आता है। तो अदीप्त पिंड का डिफिनेशन क्या दिया जा सकता है, अदीप्त पिंड के बारे में हम क्या कह सकते हैं कि वैसा पिंड यानी वैसा वस्तु जिसके पास अपना प्रकाश नहीं हो तथा वह दूसरों के प्रकाश से प्रकाशित होता है, उसे अदीप्त पिंड कहते हैं। मतलब ये हुआ कि वैसा पिंड, वैसा वस्तु जिसके पास अपना स्वयं का खुद का प्रकाश नहीं हो और वह दूसरों के प्रकाश से यानी दूसरों के मदद से, दूसरों के प्रकाश से, प्रकाश के वजह से वह क्या होता है, चमकता हो, प्रकाशित होता हो, तो उसे अदीप्त पिंड कहते हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पे लिया जाए तो चंद्रमा, चाँद यानी चंद्रमा जो है उसके पास अपना प्रकाश नहीं होता है, वह सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होता है। जब सूर्य का प्रकाश उस पर पड़ता है तो वह चमकता है, तब वह चाँद हमको दिखाई देता है। और उस मान लीजिए एक तरह से कह सकते हैं, जैसे आप धूप में एक ऐनक ले लीजिए और ऐनक लेकर के जब चमकाते हो, चमकाते हैं आप, शरारत शरारत करते हैं नहीं, तो क्या होता है, फोकस दूर तक जाता है उसका और किसी को तंग करते हैं, पता नहीं आप करते हैं कि नहीं, हम तो इस तरह से बहुत सारा शरारत किए हुए हैं। तो क्या है कि उसका रोशनी दूसरे जगह पहुँच जाता है चमकते हुए, सूर्य का रोशनी हो या रात में अगर चमकाते हैं तो उसका भी रोशनी ऐनक के दर्पण के माध्यम से जो है पहुँच जाता है दूसरे तरफ चमकता हुआ। तो वैसे ही चाँद काम करता है, सूरज का प्रकाश उस पर पड़ता है तो चाँद क्या करता है, वही प्रकाश को रिफ्लेक्ट कर देता है, हम लोग तरफ से क्या करता है, परावर्तन कर देता है, यानी परावर्तित कर देता है धरती पर, इस जमीन पर। तो चाँद के रोशनी से जो है रात में क्या होता है, रोशनी मिलती है। हालाँकि चाँद के पास अपना प्रकाश नहीं है, इसलिए यह अदीप्त पिंड है। और सभी ग्रह यानी जितने भी ग्रह हैं वो सभी के पास अपना प्रकाश नहीं होता है, वह दूसरों के प्रकाश से ही प्रकाशित होते हैं, इसलिए इसको हम अदीप्त पिंड कहते हैं। ध्यान देंगे यहाँ पर अगर पत्थर का भी हम एग्जाम्पल में लें तो पत्थर भी क्या हो जाएगा, ये अदीप्त पिंड का ही एक एग्जाम्पल हो जाएगा, क्योंकि पत्थर पर जब आप टॉर्च जलाइएगा, रोशनी उधर दीजिएगा, तब वह चमकेगा, यानी दूसरों के प्रकाश से प्रकाशित होगा। चलिए इसमें हम आगे बढ़ते हैं। अब आगे का टॉपिक क्या है भाई, तो मेरा आगे का टॉपिक ये कहता है कि किरण किसे कहते हैं, किरण के बारे में आप क्या जानते हैं। यही किरण के बारे में भाई, किरण को भी जो है, किरण का मतलब ये नहीं समझ जाना है कि क्लास में कोई किरण है, स्कूल में कोई किरण है, उसके बारे में नहीं यहाँ पे पूछा जा रहा है, ये नहीं समझना है। यहाँ पे भौतिकी पढ़ाई की जा रही है, फिजिक्स के बारे में पढ़ाई हो रहा है भाई, तो फिजिक्स से रिलेटेड ही क्वेश्चन होगा इसमें। नहीं, भौतिकी क्या है? तो भौतिकी विज्ञान की वह शाखा है जिसके माध्यम से जो है क्या होता है कि ब्रह्मांड में होने वाले घटनाओं के बारे में हमको पता चलता है। तो किरण कोई लड़की का नाम नहीं है, आपके जीएफ का नाम नहीं है, जीएफ यानी गर्ल गर्लफ्रेंड का नाम नहीं है, कोई लड़की का नाम नहीं है, यहाँ ध्यान नहीं देना है, थोड़ा सा दिमाग को यहाँ पर सेंटर में रखना है, नहीं पढ़ना है, शरारत नहीं करना है। किरण, अब किरण खेर नहीं कह देना है भाई, बहुत सारा बच्चा का ऐसा ऐसा आ जाता है जवाब, तो वहां पे नहीं सोचना है उस तरह से। किरण कोई लड़की नहीं है। किरण क्या है? तो किरण यहाँ प्रकाश से रिलेटेड क्वेश्चन हो गया। तो उत्तर हम क्या देंगे इसका कि प्रकाश के चलने के पथ को किरण कहते हैं। पथ का मतलब होता है रास्ता, यानी कि प्रकाश जिस पथ से होकर गुजरता है, प्रकाश जिस पथ से होकर गुजर जाए, रास्ते से होकर चल जाए, तो वह पथ क्या कहलाएगा भाई? किरण कहलाएगा। मान लीजिए यह एक किरण है और यह सीधा गुजर गया, तो सीधा, और आपको यह भी बताया गया कि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में ही गमन करता है, तो यह एक किरण हो गया। इस तरह से और भी हो सकता है, यह भी एगो किरण हो गया, इस तरह से यह भी देखेंगे तो यह भी एक किरण हो गया। और इस तरह से बहुत सारा अगर किरण एक साथ हम ले लें तो क्या होगा कि यहाँ पर उसको हम किरण पुंज बोल देंगे। अब जैसे आगे ही यहाँ दे रहा है कि किरण पुंज किसे कहते हैं, तो किरणों के समूह को हम क्या कहते हैं? किरण पुंज कहते हैं भाई। किरण जो है एगो तो चला यहाँ पे एक गया तो पथ पे चला, तो प्रकाश के चलने के पथ को हम क्या कहें? किरण कहे, यानी कि रे कहे, किरण नहीं। अब रे का मतलब आर ए वाई, यहाँ पर R A Y, R A Y ray माने किरण होता है। रे का मतलब रे कह दिए तो ये मत सुन रे, सुन रे, जा रे, कहाँ जाता रे, तो ऊ रे नहीं, वो भोजपुरी वाला रे नहीं, ये इंग्लिश में रे बोलते हैं, आर ए वाई, रे माने किरण होता है। अब एगो किरण के बारे में तो हमने बताया, लेकिन इस तरह से बहुत सारा किरण अब आ जाएगा तो यह एगो समूह हो जाएगा। और प्रकाश का जो किरण होता है, यानी कि किरणों के समूह को हम क्या कहेंगे? किरण पुंज कहेंगे। अब उत्तर देखिए क्या कहता है, विभिन्न किरणों के समूह को किरण पुंज कहते हैं। विभिन्न किरणों के समूह को किरण पुंज कहते हैं। अब किरण पुंज का भी क्या होता है? प्रकार होता है। किरण पुंज कितने प्रकार के होते हैं भाई? किरण पुंज कितने प्रकार के होते हैं? तो किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं भाई। किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं जो निम्नलिखित हैं। किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं जो निम्नलिखित हैं। पहला नंबर है अपसारी किरण पुंज, पहला नंबर है उसको अपसारी किरण पुंज बोलते हैं। दूसरा को बोलते हैं अभिसारी किरण पुंज और तीसरा को बोलते हैं समांतर किरण पुंज। तो पहला यहाँ है पॉइंट हमारा अपसारी किरण पुंज, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है डाइवर्जिंग बीम। अपसारी किरण पुंज को इंग्लिश में क्या बोला जाता है? डाइवर्जिंग बीम बोला जाता है। अब डिफिनेशन में चलेंगे यहाँ पर, तो वैसा किरण पुंज जिसमें, अब किरण पुंज क्या है, तो किरण पुंज क्या है भाई, अभी अभी हमने बताया है कि किरणों के समूह को किरण पुंज कहेंगे। अब अपसारी किरण पुंज किसे कहेंगे भाई, तो वैसा किरण पुंज जिसमें प्रकाश की सभी किरणें एक बिंदु स्रोत से निकलकर फैलती चली जाती हैं तो उसे अपसारी किरणपुंज कहते हैं, यानी अपसारी किरणपुंज कहलाता है। डाइवर्जिंग बीम, ध्यान देंगे यहाँ क्या अपसारी का मतलब याद रखिएगा, अपसारी मतलब फैलना, अपसारी का मतलब ही होता है फैल जाना। मतलब ये हुआ कि एगो ये बिंदु स्रोत हो गया और यहाँ से निकल गया ये एगो किरण, एगो और किरण निकल गया, फिर एगो और किरण निकाल दिए, फिर एगो और किरण निकाल दिए, तो ये निकल के फैलता हुआ चला गया, तो यह अपसारी किरण पुंज हो गया। अपसारी का मतलब ही होता है फैलना, यानी डाइवर्जिंग बीम जिसको बोलते हैं। अब आइए इसका जरा सा हम इसका इमेज यानी जिसको बोलते हैं फोटो जिसको बोले हैं या डायग्राम आप जिस इसको बोल सकते हैं। तो क्या हुआ, अभी अभी हमने बताया कि ये देखिए इसमें जो है एक ये एक ये बिंदु हो गया, ये क्या है यहाँ पर, ये वाला ये बिंदु हो गया, यहाँ से किरण सभी ये क्या हो रहा है, निकल रहा है। एगो ये किरण निकला, फिर ये एगो ये किरण निकला, एक ये भी किरण निकला, एक ये भी किरण निकला और एक ये भी किरण निकला। यहाँ पर हमने पांच किरण बताया और एक से अधिक किरण का जब समूह होगा तो वह किरण पुंज कहलाता है और यह अपसारी किरण पुंज कहलाएगा, क्योंकि अपसारी किरण पुंज, अपसारी का मतलब होता है फैल जाना, मतलब एक ऐसा बिंदु स्रोत जहां से प्रकाश निकले माने किरण निकले और वह किरण निकलते हुए फैलता हुआ चला जाए तो वह क्या कहलाएगा भाई, अपसारी किरण पुंज कहलाया जाएगा। यानी एक तरह से आप समझ सकते हैं कि जब आप टॉर्च जलाते हैं तो टॉर्च का जो प्रकाश होता है, लाइट का जो प्रकाश होता है, रोशनी जो होता है, वह फैलता हुआ जाता है। एक पॉइंट से देखेंगे बहुत दूर तक क्या होता है, फैलता हुआ चला जाता है। तो ऐसे ही जिस तरह से यहाँ पे डायग्राम अभी बना हुआ है, इसी तरह से वह फैलता हुआ चला जाता है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि वह क्या है, अपसारी किरण पुंज का एग्जाम्पल हो गया, उदाहरण हो गया। चलिए इसमें आगे हम बढ़ते हैं। आगे हमारा क्या है कि अभिसारी किरण पुंज, क्या है भाई, अभिसारी किरण पुंज। तो अभिसारी किरण पुंज यानी जिसको इंग्लिश में बोला जाता है कन्वर्जिंग बीम। अभिसारी किरण पुंज को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग बीम बोलते हैं। ध्यान देंगे, इंग्लिश कुछ थोड़ा बहुत आप याद जरूर रखिएगा, बहुत काम आता है। अभिसारी किरण पुंज को इंग्लिश में बोलते हैं कन्वर्जिंग बीम बोलते हैं। और डिफिनेशन में क्या है, ठीक इसका उसका उल्टा है अपसारी का। अपसारी का मतलब था फैलना, लेकिन अभिसारी का मतलब होता है कि एक बिंदु पर आके मिल जाना, अभिसारित हो जाना। अभिसारित हो जाना यानी कि अभिसारी होना। अभिसारी का मतलब होता है एक बिंदु पर आके मिलना, और अपसारी का मतलब होता है एक बिंदु से निकलकर फैल जाना। यहाँ अभिसारी किरण पुंज के बारे में बात की जा रही है, जिसको कन्वर्जिंग बीम बोला जाता है। डिफिनेशन क्या है कि वैसा किरण पुंज जिसमें प्रकाश की सभी किरणें एक बिंदु पर आकर मिलती हैं, अभिसारी किरण पुंज कहलाता है, यानी कि कन्वर्जिंग बीम कहलाता है। वैसा किरण पुंज जिसमें प्रकाश की सभी किरण एक बिंदु पर आकर मिलती है, अभिसारी किरण पुंज कहलाता है। अब डायग्राम जैसे कि हमने बताया आपको कि डायग्राम में क्या है कि एक बिंदु पर सारे किरण क्या हो रहा है, आके मिल रहा है, अभिसारित हो जा रहा है, मतलब शामिल हो जा रहा है एक बिंदु पर आकर के मिल जा रहा है। अभिसारी का मतलब ही होता है एक बिंदु पर आके मिल जाना, और अपसारी का मतलब होता है एक बिंदु से निकलकर फैल जाना। तो ये अभिसारी किरण पुंज के बारे में बात की जा रही है। जैसा कि मान लीजिए यह पहला किरण है, एक बिंदु यहाँ पे है, यह वाला बिंदु है, इसका नाम हम ओ अगर दे देते हैं तो इस ये पहला नंबर किरण है, ये दूसरा नंबर किरण है, ये तीसरा नंबर है, ये चौथा है, ये पांचवा किरण है। तो पहला किरण है बिंदु ओ पर आके मिल गया, दूसरा किरण भी बिंदु ओ पर आके मिल गया, तीसरा किरण भी बिंदु ओ पर आके मिल गया, चौथा किरण भी बिंदु ओ पर आके मिल गया और पांचवा किरण भी बिंदु ओ पर आके मिल गया। यानी कि चारों तरफ से यह सभी पांचों किरण एक बिंदु पर आके मिल गया, यानी कि अभिसारित हो गया। इसलिए इसको हम बोलेंगे अभिसारी किरण पुंज। ये अभिसारी किरण पुंज का क्या हो गया भाई, एग्जाम्पल हो गया, यानी कि डायग्राम जिसको बोलते हैं। यही चलिए अब आगे हम बढ़ते हैं। आगे में हमारा क्या है, तीसरा पॉइंट है इसका कि समांतर किरण पुंज। समांतर का मतलब ही होता है पैरेलल, यानी कि इसका इंग्लिश क्या हो जाएगा, पैरेलल बीम। बीम का मतलब होता है किरण पुंज, तो समांतर किरण पुंज का इंग्लिश हो जाएगा पैरेलल बीम। और समांतर नाम है यहाँ पैरेलल है, मतलब इसमें ये होगा कि जितने भी किरण होंगे सारे के सारे किरण एक दूसरे के क्या होंगे भाई, समांतर होंगे, यानी कि सभी के सभी किरण क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के पैरेलल हो जाएंगे। अब इसका डिफिनेशन हम कैसे दे सकते हैं कि वैसा किरण पुंज जिसकी सभी किरणें एक दूसरे के समांतर हों उसे समांतर किरण पुंज कहते हैं। क्या है डिफिनेशन कि वैसा किरण पुंज जिसकी सभी किरणें एक दूसरे के समांतर हों उसे समांतर किरण पुंज कहते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए अगर आप कहें कि सूरज से जो रोशनी आती है, यानी सूरज के सूरज का रोशनी जो पृथ्वी पर पहुंचता है, तो वह किसका एग्जाम्पल होगा, समांतर किरण पुंज का एग्जाम्पल होगा या अभिसारी किरण पुंज का एग्जाम्पल होगा या अपसारी किरण पुंज का एग्जाम्पल होगा। तो ध्यान देंगे वह समांतर किरण पुंज का एग्जाम्पल होगा। क्यों समांतर पुंज का एग्जाम्पल होगा? ये इसलिए कि सूर्य जो है हमसे धर, ये जमीन से यानी हमारे पास से उसकी दूरी काफी है, बहुत ज्यादा है, है ना। मतलब उसके पास से हमारे पास जो किरण आ रहा है तो काफी दूर है। अब मान लीजिए आप अपने छत पर खड़े हो जाइए और जितना रोशनी आपको मिल रहा है, दूसरे के छत पे चले जाइए, अपने दोस्त के छत पे चले जाइए, तो वहां पर भी उतना ही रोशनी मिलेगा, कम नहीं मिलेगा और ना ही ज्यादा मिलेगा। यानी दूरी इतना है जिस इस दूरी के वजह से आप कह सकते हैं कि वहां से जितना भी रोशनी आ रहा है, किरण आ रहा है, सब एक दूसरे के पैरेलल आ रहा है। और वैसे भी सूरज जो है छोटा नहीं है, काफी बड़ा है, धरती से काफी बड़ा है। धरती जो है जो आकार है और सूरज का आकार है, तो सूरज का आकार काफी बड़ा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि वहां से जो आ रहा है प्रकाश सभी एक दूसरे के पैरेलल आ रहा है, इसीलिए सब जगह बराबर किरण पड़ता है, प्रकाश पड़ता है, इसलिए उसको हम समांतर किरण पुंज का एग्जाम्पल बोल सकते हैं, है ना। किसको? तो समांतर किरण पुंज का एग्जाम्पल दे सकते हैं सूरज का। यानी वैसा किरण पुंज जिसकी सभी किरणें एक दूसरे के समांतर हों उसे समांतर किरण पुंज कहते हैं। जैसे मान लीजिए एक ये किरण हो गया, एक ये किरण हो गया, एक ये किरण हो गया, तो ये जितना हम तो तीन गो दिखाए यहाँ पर, तीन गो किरण दिखाए यहाँ पर, तो ये भी एक किरण, एक से अधिक जब किरण आएगा तो वह एक समूह हो जाएगा, और एक से अधिक किरणों के समूह को हम क्या कहेंगे भाई, किरण पुंज कहेंगे। और ये सभी एक दूसरे के पैरेलल है, इसलिए इसको हम समांतर किरण पुंज कहेंगे। इसका डायग्राम कैसे बनेगा, तो डायग्राम जरा सा देखेंगे। जैसे कि मान लीजिए ये पहला किरण हुआ, ये दूसरा किरण हुआ, ये तीसरा किरण हुआ, ये चौथा किरण हुआ, ये पांचवा किरण हुआ। और समांतर किरण पुंज में ध्यान रखेंगे कि ना ही एक बिंदु से निकलता है किरण और ना ही एक बिंदु पर जाके मिलता है, ये सभी एक दूसरे के पैरेलल होते हैं। पैरेलल का समांतर का मतलब ही होता है कि दो रेखा अगर लेते हैं आप तो दोनों रेखा के बराबर बीच में जो है हर बिंदु पर क्या होगा, समान दूरी होगा। रेलवे ट्रैक जो होता है, रेलवे रेल का पटरी जो होता है, दोनों लाइन के बीच में दूरी बराबर होता है, तो वह भी एक दूसरे के समांतर ही कहलाएंगे। तो यहाँ पांचों किरण एक दूसरे के जो है क्या है, पैरेलल है, इसलिए इसको हम समांतर किरण पुंज कहेंगे। आज का हमारा जो है क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं, थोड़ा-थोड़ा करके चला जाएगा भाई। और जो भी Competitive Exams से जुड़े हुए हैं हमारे दोस्त, अगर शिक्षक साथी हैं तो उनके लिए भी वीडियो बनाया जाएगा, मैथ से भी क्वेश्चन लाया जाएगा, बेसिक मैथ पढ़ाया जाएगा। इसलिए आप चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन पे प्रेस, प्रेस कीजिए, और वीडियो अच्छा लगा हो मेरे दोस्त तो Like करके प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा।